24 घंटे में कोरोना के दो सौ बावन नए केसेस दर्ज किए गए। इलाज के दौरान चार लोगों की मौत हो गई है। आपको बता दें कि 370 मरीज 24 घंटे के अंदर रिकवर भी किए गए हैं और प्रदेश में इस वक्त एक्टिव केसेस की बात की जाए तो इसकी संख्या 4025 है। तो एक्टिव केसेस की संख्या इस वक्त 4000 से ज्यादा लगातार है। 24 घंटे में चार लोगों की इलाज के दौरान मौत हो गई। सुप्रिया पांडे लगातार हमारे साथ बनी हुई हैं। सुप्रिया, एक तरफ तो कोरोना की रफ्तार कम हो रही थी, लेकिन इस वक्त अगर प्रदेश में स्थिति देखें अभी भी 4000 से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से यहाँ पर कोरोना की बात करें तो कोरोना की जो रफ्तार है वो कम देखने को मिल रही थी, लेकिन अगर हम राज्य के एक्टिव मरीजों की संख्या की बात करें तो चार हज़ार से ज़्यादा राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या बताई जा रही है। वहीं एक ही दिन में चार लोगों की मौत भी दर्ज की गई है। तो लगातार यहाँ पर संक्रमण का जो ग्राफ है वो अभी कम हुआ है। आज बीते 24 घंटों की बात करें तो 24 घंटों में कम हुआ है, लेकिन अगर हम बीते बीते दिनों की बात करें तो 300 से ज़्यादा मामले सामने आ रहे थे। एक समय था जब Raipur में 17,000 मामले एक दिन में सामने आए थे, लेकिन अब संक्रमण की रफ्तार की बात करूं तो संक्रमण की रफ्तार अब काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिल रही है। अगर हम बीते दिनों की बात करें या बीते 24 घंटों की बात करें तो 300 से 400 मामले ही सामने आते हैं, लेकिन अभी भी जनता को जो हिदायत दी जा रही है कि वो अभी भी जो है सतर्क रहे और मास्क लगाए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें।